प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। आशा है कि आप स्वस्थ व प्रसन्न होंगे। हम जैव अणु के अध्ययन के क्रम में पिछले सत्र में यह जान चुके हैं कि जीव तंत्रों में तीन प्रकार के बृहत अणु जैसे प्रोटीन, न्यूक्लिक अम्ल व बहुसैकराइड्स मिलते हैं तथा लिपिड्स झिल्ली से संबंधित होने के कारण बृहत आणविक अंश में रहते हैं। जैव बृहत अणु बहुलक होते हैं, वे विभिन्न घटकों से बने होते हैं। पॉलीसैकेराइड्स शर्करा की लंबी श्रृंखला होती है। न्यूक्लिक अम्ल न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बने होते हैं। प्रोटीन विषम बहुलक होते हैं जो अमीनो अम्ल की लड़ियों से बने होते हैं। प्रोटीन जीवों में बहुत सारे कार्य करते हैं। इनमें से कुछ पोषकों के कोशिका झिल्ली से होकर अभिगमन करने तथा कुछ संक्रामक जीवों से बचाने में सहायक होती हैं और कुछ एंजाइम के रूप में होती हैं। अतः इस महत्वपूर्ण जैव बृहत अणु प्रोटीन का आइए आज हम विस्तार से अध्ययन करते हैं। आज के सत्र के हमारे अधिगम उद्देश्य हैं प्रोटीन की प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक व चतुष्क संरचना का विस्तृत अध्ययन करना, प्रोटीन के प्रकार व प्रोटीन के कार्यों का अध्ययन करना, एक बहुलक में एककों को जोड़ने वाले बंधों की प्रकृति का अध्ययन करना, शरीर अवयवों की गतिक अवस्था, उपापचय की संकल्पना का अध्ययन करना, जीव के उपापचयी आधार का अध्ययन करना, जीव अवस्था की विवेचना करना, एंजाइम की संरचना का अध्ययन करना, छात्रों में कला कौशल, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जिज्ञासु प्रवृत्ति और अवलोकन कौशल का विकास करना। इसके साथ साथ जीव विज्ञान के अध्ययन में अर्जित ज्ञान को दैनिक जीवन में सहसंबंधित करने व अनुपयोग में लाना, ये हमारे प्रमुख अधिगम उद्देश्य रहेंगे। अणुओं की संरचना का अर्थ विभिन्न संदर्भों में भिन्न भिन्न होता है। अकार्बनिक रसायन में संरचना का संबंध आणविक सूत्र से होता है। उदाहरण के लिए सोडियम क्लोराइड NaCl के रूप में और मैग्नीशियम क्लोराइड MgCl2 के रूप में लिखा जाता है। कार्बनिक रसायन विज्ञानी जब अणुओं की संरचना जैसे बेंजीन, नेफ्थलीन आदि को व्यक्त करते हैं तो वे हमेशा उसके द्विआयामी दृश्य को व्यक्त करते हैं। भौतिक विज्ञानी आणविक संरचना के त्रिआयामी दृश्य को, जबकि जीव विज्ञानी प्रोटीन की संरचना चार तरह से व्यक्त करते हैं। प्रोटीन में अमीनो अम्ल के क्रम व इसके स्थान के बारे में, जैसे कि पहला, दूसरा और इसी प्रकार अन्य कौन सा अमीनो अम्ल होगा, इसकी जानकारी को प्रोटीन की प्राथमिक संरचना कहते हैं।
इस चित्र को अगर हम देखें और यह कल्पना करें कि प्रोटीन एक रेखा है तो इसके बाएं सिरे पर प्रथम और दाएं सिरे पर अंतिम अमीनो अम्ल मिलता है। प्रथम अमीनो अम्ल को नाइट्रोजन सिरा पॉलीपेप्टाइड अमीनो अम्ल कहते हैं, जबकि अंतिम अमीनो अम्ल को कार्बन सिरा अमीनो अम्ल कहते हैं। प्रोटीन लड़ी हमेशा फैली हुई दृढ़ छड़ी जैसी रचना नहीं होती है। यह लड़ी घूमती हुई सीढ़ी की तरह, कुंडली की तरह मुड़ी होती है। स्क्रीन पर इस चित्र में देखिए, वास्तव में प्रोटीन लड़ी का कुछ अंश कुंडली के रूप में व्यवस्थित होता है। प्रोटीन में केवल दक्षिणावर्ती कुंडलियाँ मिलती हैं, अन्य जगहों डाइसल्फाइड बॉन्ड पर प्रोटीन की लड़ी दूसरे रूप में मुड़ी हुई होती है। इन्हें हम द्वितीयक संरचना कहते हैं। आप पुनः स्क्रीन पर देखिए, इस चित्र को ध्यान से देखिए। इसके अतिरिक्त प्रोटीन की लंबी कड़ी अपने ऊपर ही ऊन के एक खोखले गोले के समान मुड़ी हुई होती है, जिसे प्रोटीन की तृतीयक संरचना कहते हैं। यह प्रोटीन के त्रिआयामी रूप को प्रदर्शित करता है। तृतीयक संरचना प्रोटीन के जैविक क्रियाकलापों के लिए नितांत आवश्यक है। आप इस चित्र में देखिए, कुछ प्रोटीन एक से अधिक पॉलीपेप्टाइड्स या उप इकाइयों के समूह होते हैं। जिस ढंग से प्रत्येक पॉलीपेप्टाइड्स या उप इकाई एक दूसरे के सापेक्ष व्यवस्थित होती है, उदाहरण के लिए गोले की सीधी लड़ी, गोले एक दूसरे के ऊपर व्यवस्थित होकर के घनाभ या पट्टिका की संरचना बनाते हैं। वे प्रोटीन के स्थापत्य को प्रदर्शित करते हैं, जिसे प्रोटीन की चतुष्क संरचना कहते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, वयस्क मनुष्य का हीमोग्लोबिन चार उपखंडों का बना होता है। इनमें दो एक दूसरे के समान होते हैं, दो उपखंड अल्फा व दो उपखंड बीटा प्रकार के होते हैं, जो आपस में मिलकर के मनुष्य के हीमोग्लोबिन को बनाते हैं। किसी भी पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन में एमिनो अम्ल पेप्टाइड बॉन्ड द्वारा जुड़े रहते हैं, जो एक अमीनो अम्ल के कार्बोक्सिल अर्थात सी ओ ओ एच समूह व अगले अमीनो अम्ल के अमीनो समूह अर्थात एन एच टू समूह के बीच अभिक्रिया के उपरांत जल अणु के निकलने के बाद बनता है। इस प्रकार से जल निकलने की प्रक्रिया को निर्जलीकरण कहते हैं। एक पॉलीसैकेराइड में मोनोसैकेराइड संभवतः ग्लाइकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। यह बंध भी निर्जलीकरण द्वारा बनता है। यह बंध पास के दो मोनोसैकेराइड्स के दो कार्बन परमाणु के बीच में बनता है।
स्क्रीन पर दिखाए गए चित्र का भलीभांति अवलोकन कीजिए। न्यूक्लिक अम्ल में एक न्यूक्लियोटाइड के एक शर्करा का तीन प्राइम कार्बन अनुवर्ती न्यूक्लियोटाइड के शर्करा के पाँच प्राइम कार्बन से फॉस्फेट समूह द्वारा जुड़ा होता है। शर्करा के फॉस्फेट व हाइड्रोक्सिल समूह के बीच का बंध एक एस्टर बंध होता है। एस्टर बंध दोनों तरफ मिलता है, इसलिए इसे फॉस्फोडाइएस्टर बंध भी कहते हैं। न्यूक्लिक अम्लों में विभिन्न प्रकार की द्वितीयक संरचना मिलती है। उदाहरण के लिए वॉटसन और क्रिक का प्रसिद्ध नमूना डीएनए की द्वितीयक संरचना को प्रदर्शित करता है। इस नमूने से स्पष्ट है कि डीएनए एक दोहरी कुंडली के रूप में मिलता है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स की दोनों लड़ियां प्रति समानांतर हैं, जो एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में होती हैं। इनका मुख्य भाग शर्करा फॉस्फेट शर्करा श्रृंखला से बना होता है। नाइट्रोजन क्षार एक दूसरे की तरफ मुख किए हुए मुख्य भाग पर लगभग लंबवत प्रक्षेपित होते हैं। एक लड़ी के क्षार ए एवं जी अर्थात एडिनिन और गुआनिन अनिवार्यता दूसरी लड़ी के क्षार क्रमशः टी एवं सी अर्थात थायमिन और साइटोसिन से क्षार युग्म बनाते हैं। ए एवं टी के बीच दो हाइड्रोजन बंध जबकि जी व सी के बीच तीन हाइड्रोजन बंध होते हैं। प्रत्येक श्रृंखला एक घुमावदार सीढ़ी जैसी प्रतीत होती है। सीढ़ी का प्रत्येक पद क्षारों युग्मों का बना होता है। सीढ़ी का प्रत्येक पद दूसरे पद से 360 के कोण पर घुमा हुआ होता है। कुंडलित श्रृंखला के एक पूर्ण घुमाव में 10 पद या 10 क्षार युग्म पाए जाते हैं। इस तरह आप डीएनए का रेखाचित्र बनाने का प्रयास कर सकते हैं। एक पूर्ण घुमाव की लंबाई 34 एंगस्ट्रॉम होती है, जबकि दो क्षार युग्मों के बीच खड़ी दूरी 3.4 एंगस्ट्रॉम होती है। इस प्रकार वर्णित विशेषता युक्त डीएनए को बी डीएनए कहते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, आप उच्च कक्षाओं में पढ़ोगे कि एक दर्जन से भी अधिक प्रकार के डीएनए होते हैं, जिनका नामकरण संरचनात्मक विशेषता के आधार पर अंग्रेजी की वर्णमाला के आधार पर किया गया है। हम लोगों ने अब तक जो भी अध्ययन किया है उसके अनुसार जीव, चाहे वह साधारण जीवाणु कोशिका हो, प्रोटोजोआ हो, पौधा हो या प्राणी हो, ये सभी हजारों कार्बनिक यौगिकों से मिलकर के बने होते हैं। ये यौगिक या जैव अणु एक निश्चित सांद्रता में मिलते हैं। इन्हें मोल्स प्रति कोशिका या मोल्स प्रति लीटर आदि के रूप में व्यक्त करते हैं।
अध्ययनों से एक जो प्रमुख जानकारी प्राप्त हुई है, उसके अनुसार जैव अणुओं में हेर फेर होता रहता है। इससे तात्पर्य यह है कि ये लगातार दूसरे नए जैव अणुओं में परिवर्तित होते रहते हैं और दूसरे जैव अणुओं से मिलकर बनते रहते हैं। जीवधारियों में यह निर्माण व विखंडन रासायनिक अभिक्रिया द्वारा लगातार होता रहता है। इन सभी रासायनिक अभिक्रियाओं को हम उपापचय कहते हैं। सभी उपापचयी अभिक्रियाओं द्वारा जैव अणुओं का रूपांतरण होता रहता है। कुछ उपापचयी रूपांतरण के उदाहरण हैं अमीनो अम्ल से कार्बन डाइऑक्साइड के निकलने के बाद अमीनो अम्ल का एमीन में बदलना, न्यूक्लियोटाइड क्षार से एमिनो समूह का अलग होना, डाइसैकेराइड में ग्लाइकोसाइडिक बंध का जल अपघटन। इस प्रकार हम हजारों उदाहरणों की सूची बना सकते हैं। अधिकांशतः इस प्रकार की रासायनिक अभिक्रियाएं अकेले नहीं होती, बल्कि सदैव अन्य दूसरी अभिक्रियाओं से जुड़ी होती हैं। उपापचयजों का एक दूसरे में परिवर्तन आपस में जुड़ी हुई अभिक्रियाओं की श्रृंखला से होता है, जिन्हें उपापचयी पथ कहते हैं। ये उपापचयी पथ शहर की कार मोटर यातायात व्यवस्था जैसा होता है। ये पथ या तो रेखीय या वृत्ताकार होते हैं। ये पथ एक दूसरे से आड़े तिरछे यातायात के संगम जैसे दिखाई पड़ते हैं। उपापचयज यातायात के कार मोटर सदृश एक निश्चित वेग व दिशा में उपापचयी पथ से होकर के गमन करते हैं। यह उपापचयज बहाव शरीर के घटकों की गतिक अवस्था कहलाता है। सबसे महत्वपूर्ण यह है कि आपस में जुड़ा हुआ यह उपापचयी यातायात अत्यंत निर्बाध गति से बिना दुर्घटना के स्वस्थ अवस्था बनाए रखने के लिए होता रहता है। इन उपापचयी अभिक्रियाओं की दूसरी विशेषता यह है कि इनकी प्रत्येक रासायनिक क्रिया उत्प्रेरित अभिक्रियाएं हैं। उपापचयी पथ द्वारा साधारण पदार्थों से जटिल पदार्थ जैसे एसिटिक अम्ल से कोलेस्ट्रॉल का बनना व जटिल पदार्थों से सरल पदार्थों जैसे कंकाली पेशिकाओं में ग्लूकोज से लैक्टिक अम्ल का निर्माण होता है। पहली प्रकार की प्रक्रिया को जैव संश्लेषण पथ या उपचयी पथ कहते हैं। दूसरी प्रक्रिया में अपचय या विखंडन होता है, इसलिए इसे अपचयी पथ कहते हैं। उपचयी पथों में ऊर्जा खर्च होती है। एमिनो अम्लों से प्रोटीन के निर्माण में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। दूसरी तरफ अपचयी पथ द्वारा ऊर्जा मुक्त होती है, जैसे कंकाली पेशियों में जब ग्लूकोज पायरुविक अम्ल में टूटता है तो ऊर्जा मुक्त होती है। यह उपापचयी पथ जिसके द्वारा ग्लूकोज से पायरुविक अम्ल का निर्माण होता है, दस उपापचयी चरणों में पूर्ण होता है और इसे हम ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। जीवों में विखंडन द्वारा निकलने वाली यह ऊर्जा रासायनिक बंध के रूप में संचित कर ली जाती है। यह बंध ऊर्जा जब और जहां आवश्यक होती है, जैसे जैव संश्लेषण, परासरण व यांत्रिक कार्य किए जाने पर तब इसका उपयोग किया जाता है। ऊर्जा की मुद्रा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्वरूप जीव तंत्र में एक रसायन में बंध ऊर्जा के रूप में मिलता है, जिसे एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट या एटीपी कहते हैं। जीवों में उनके अनुसार एक निश्चित सांद्रता में हजारों रासायनिक यौगिक मिलते हैं, जिसे उपापचयज या जैव अणु कहते हैं। उदाहरण के लिए सामान्य स्वस्थ व्यक्ति में रक्त शर्करा की मात्रा चार दशमलव दो से छः दशमलव एक मिलीमोल प्रति मिलीलीटर होती है। सबसे महत्वपूर्ण यह है कि जैविक तंत्र में सभी जीव एक स्थिर अवस्था में मिलते हैं, जिनमें सभी जैव अणुओं की एक निश्चित मात्रा होती है। ये जैव अणु एक उपापचयी प्रवाह में होते हैं। कोई भी रासायनिक या भौतिक प्रक्रिया स्वतः साम्यावस्था को प्राप्त करती है। स्थिर अवस्था एक असाम्यावस्था होती है। भौतिक सिद्धांत के अनुसार कोई भी तंत्र साम्यावस्था में कार्य नहीं कर सकता है। जैसा कि जीव हमेशा कार्य करते हैं, उनमें कभी भी साम्यावस्था की स्थिति नहीं हो सकती है। अतः जीव अवस्था एक असाम्य अस्थायी अवस्था होती है जिसमें कार्य संपन्न होता है। जीव प्रक्रिया साम्यावस्था से बचने का एक सतत प्रयास है। इसके लिए सदा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। उपापचय वह प्रक्रिया है जिससे ऊर्जा प्राप्त होती है। अतः जीव अवस्था व उपापचय एक दूसरे के पर्यायवाची होते हैं। बिना उपापचय के जीव अवस्था प्राप्त नहीं हो सकती है। लगभग सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं। कुछ न्यूक्लिक अम्ल एंजाइम की तरह व्यवहार करते हैं, इन्हें हम राइबोजाइम्स कहते हैं। किसी भी एंजाइम को रेखीय चित्र द्वारा चित्रित कर सकते हैं। एक एंजाइम में भी प्रोटीन की तरह प्राथमिक संरचना मिलती है जो एमिनो अम्ल की श्रृंखला से बना होता है। प्रोटीन की तरह एंजाइम में भी द्वितीयक व तृतीयक संरचना मिलती है। आप तृतीयक संरचना को पुनः चित्र में ध्यान से देखें। प्रोटीन श्रृंखला का प्रमुख भाग अपने ऊपर स्वयं कुंडलित होता है और श्रृंखला स्वयं आड़ी तिरछी स्थित होती है। इससे बहुत सी दरार या थैलियां बन जाती हैं। इस प्रकार की थैली को सक्रिय स्थल कहते हैं।
एंजाइम का सक्रिय स्थल वे दरार या थैली हैं जिनमें क्रियाधार आकर के व्यवस्थित होते हैं। इस प्रकार एंजाइम सक्रिय स्थल द्वारा अभिक्रियाओं को तेज गति से उत्प्रेरित करता है। एंजाइम उत्प्रेरक अकार्बनिक उत्प्रेरक से कई प्रकार से भिन्न होते हैं, लेकिन इनमें एक बहुत बड़े अंतर को जानना आवश्यक है। अकार्बनिक उत्प्रेरक उच्च तापक्रम व दाब पर कुशलता से काम करते हैं, जबकि एंजाइम अणु उच्च तापक्रम 40 डिग्री से सेंटीग्रेड के ऊपर क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। साधारणतया अति उच्च तापक्रम जैसे गर्म स्रोतों या गंधक के झरनों में पाए जाने वाले जीवों से प्राप्त एंजाइम स्थायी होते हैं और उनकी उत्प्रेरक शक्ति उच्च तापक्रम 80 डिग्री सेंटीग्रेड से 90 डिग्री सेंटीग्रेड तक भी बनी रहती है। इस प्रकार ऐसे एंजाइम जो ऊष्मा स्नेही जीवों से पृथक किए गए हैं, ऊष्मा स्थायी होते हैं, ये उनकी विशेषता है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने जो भी सीखा है उसकी आइए एक बार पुनः आवृत्ति कर लेते हैं। जैव बृहत अणुओं में संरचनाओं का पदानुक्रम जैसे प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक व चतुष्कीय संरचनाएं होता है, जैसे कि प्रोटीन की संरचना प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक व चतुष्कीय होती है। प्रोटीन में एमिनो अम्ल पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़े होते हैं। पॉलीसैकेराइड में मोनोसैकेराइड्स ग्लाइकोसाइडिक बंध द्वारा जुड़े रहते हैं। जैव अणुओं में हेरफेर होता रहता है, अर्थात ये लगातार दूसरे नए जैव अणुओं में परिवर्तित होते रहते हैं और दूसरे जैव अणुओं से मिलकर के बनते हैं। जीवधारियों में निर्माण व विखंडन रासायनिक अभिक्रिया द्वारा लगातार होता रहता है। इन सभी रासायनिक अभिक्रियाओं को उपापचय कहते हैं। उपापचयज बहाव शरीर के घटकों की गतिक अवस्था कहलाता है। ऊर्जा की मुद्रा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्वरूप जीव तंत्र में एक रसायन में बंद ऊर्जा के रूप में मिलता है, जिसे एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट या एटीपी कहते हैं। जैविक तंत्र में सभी जीव एक स्थिर अवस्था में मिलते हैं, जिनमें सभी जैव अणुओं की एक निश्चित मात्रा होती है। ये जैव अणु एक उपापचयी प्रवाह से होते हैं। जीव हमेशा कार्य करते हैं, उनमें कभी भी साम्यावस्था की स्थिति नहीं हो सकती है। अतः जीव अवस्था एक असाम्य स्थायी अवस्था होती है जिससे कार्य संपन्न होता है। लगभग सभी एंजाइम प्रोटीन होते हैं। कुछ न्यूक्लिक अम्ल एंजाइम की तरह व्यवहार करते हैं, उन्हें राइबोजाइम्स कहते हैं। अकार्बनिक उत्प्रेरक उच्च तापक्रम व दाब पर कुशलता से काम करते हैं, जबकि एंजाइम अणु उच्च तापक्रम 40 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर क्षतिग्रस्त हो जाते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, अब आपको हम कुछ अभ्यास के लिए प्रश्न देते हैं। पहला प्रश्न है कि प्रोटीन में प्राथमिक संरचना होती है। यदि आपको जानने हेतु ऐसी विधि दी गई है जिसमें प्रोटीन के दोनों किनारों पर अमीनो अम्ल है, तो क्या आप इस सूचना को प्रोटीन की शुद्धता अथवा समांगता से जोड़ सकते हैं? दूसरा प्रश्न है, चिकित्सार्थ अभिकर्ता के रूप में प्रयोग में आने वाले प्रोटीन का पता लगाइए और सूचीबद्ध कीजिए। प्रोटीन की अन्य उपयोगिताओं को बताइए, जैसे सौंदर्य प्रसाधन आदि। तीसरा प्रश्न है, क्या आप प्रोटीन की अवधारणा के आधार पर वर्णन कर सकते हैं कि दूध का दही अथवा योगर्ट में परिवर्तन किस प्रकार होता है? अगला प्रश्न है, परमाणु मॉडल जिसमें बल व स्टिक का नमूना है, इसका प्रयोग करते हुए बृहद जैव अणुओं के प्रारूपों को बनाइए। प्रिय विद्यार्थियों, आज के सत्र में आपने जो भी प्रोटीन के संदर्भ में और जैव अणुओं के संदर्भ में सीखा है, आप उसका स्वाध्याय करते रहें और अपने जीवन में सफल हों। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ शीघ्र ही आपसे किसी नए उपविषय पर पुनः मिलेंगे। धन्यवाद।